बस पर्फ पिघनने का इंतिजार दो सो आतंकियों का कफन तयार पाकिस्तान का नाबाग जूट एक बार फिर हो गया बेनकाब आतंकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान विल पे फॉर इट सेना का ओप्रेशन नौल आउट आतंकियों की घुसपैट का एक वीडियो सामने आया है जिसमें बर्फिली पहाड़ियों पर आतंकी दिख रहे है देखिए कैसे भारी बर्फबारी और पाकिस्तान की तरफ से कवर फायर की आड में आतंकी एलोसी पार कर हमारी सीमा में दाखिल होते हैं ये कश्मीर है दिलकश, खुबसूरत, एकदम जन्नत इस जन्नत को जहन्नुम बनाने का ख्वाब पाकिस्तान रोज पालता है और आतंक के लिबास में दैशत के किरदारों को चोलियों में भेचता रहता है और जब बर्फ कश्मीर पर राज करने को बेताब होती है बारूद की गंध कुछ जादा आती है क्योंकि बर्फ से भरी वादियों में चुपकर पीट पर बारूद लागते हुए दैशत गर्द कश्मीर में दाखिल होते हैं जिससे चुनार की वादी में खुन खराबे से चीक बुकार मचा सके ऐसे ही खुनी किरदारों का एक वीडियो सामने आया है ये वीडियो खुन खौला देगा ये वीडियो तहल का मचा देगा ये वीडियो आतंकी घुसपैच को बे नकाब कर देगा ये वीडियो पाकस्तान की शराफत का नकाब नोच लेगा ये वही वीडियो है जिसने पाकस्तान की बारूदी साजिश का खुलासा कर दिया है इस वीडियो में एक दो नहीं पूरे 27 आतंकवादी दिख रहे हैं गौर से गिल लीजिए एक, दो, तीर, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस और आगे एक, एक करके पूरे 27 आतंकवादी बर्फ से ढके पीर पंजाल पहाड से होकर कश्मीर में दाखिल होने को तयार दिख रहे हैं हाला कि वीडियो किस जगे का है और कब का है इस बारे में अभी कुछ खुलासा नहीं हो पाया है इस वीडियो में देखने से पता लगता है कि सभी आतंकियों ने आर्मी की वर्दी पहनी है सभी आतंकियों के पास automated हतियार है सभी आतंकियों की फीट पर बारूत से भरा पैग है करीब 4 मिनट का ये वीडियो सोशल साइट्स पर खुब वाइरल हो रहा है इस वीडियो को खुद किसी आतंकी नहीं कैमरे में कैद किया है वीडियो को देखने पर पता लगता है कि दो आतंकी पहले पहुँचते हैं और दूसरी तरफ से आ रहे आतंकवादियों से गले मिलते हैं उसके बाद बारी बारी से दूसरे आतंकवादी आते हैं कुछ आतंकवादी बर्फ पर बैट जाते हैं, कुछ नारे लगाने लग जाते हैं आतंकियों के पीट पर लदे बैग में खाने पीने का समान भी है और बारूत भी बताया जा रहा है कि ये आतंकवादी हिद्पुल के हो सकते हैं हालाकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है, कि ये वीडियो कब का है हो सकता है ये वही आतंकी हो जो कुछ दिन पहले लोसी पार करके कश्मीर में दाखिल हुए हो क्योंकि खुफी आजनसियों को इंपुट मिला था कि करीब साउथ कश्मीर से एलोसी पार लांच पैट पर आतंकी कई दिनों से इस कोशिश में है कि किसी तरह से कश्मीर में दाखिल हो जाए इसके लिए पाकिस्तानी सेना भी साथ निभा रही है रह रहकर सीज फायर तोड़ती है जिससे गोलिबारी की आर में आतंकी घुसपैट कर ले है सेना की उत्तरी कमान के मताबग अभी भी पीर पांजाल रेंज के उत्तरी और दक्षने इलाके में करीब 400 से ज़्यादा आतंक वादी घुसपैट की तयारी में है जिसमें साउथ आफ पीर पांजाल में 185 से 220 आतंकी नौर्थ आफ पीर पंजाल में 195 से 220 आतंकी हेजबुल और जैश के आतंकी घुसपैट को तयार थक्रिबन साथ पीर पंजाल 185 to 210, 220 रहते हैं हमेशा उनको आगे बेजने के लिए पीछे से लोग और आजाते हैं इस कैंप में ये खभी बहुत कम होता है उपर नीचे 10-15 का होता है लेकिन आराउंड 200 to 225 is always there in the border खूफी आजेंसियों से मिली जानकारी के मताविक एलोसी पार पीयोके में हेजबल और जैश साथ मिलकर भारत के खिलाफ साज़े शुरच रहे हैं और ज्यादतर लाँच पैड पीर पंजाल रेंज के पास बनाए हैं जिससे बरफीले मौसम में ज्यादा से ज्यादा घुसपैट कराई जा सके लेकिन सेना ने मुहतोर जवाब देने की पूरी तयारी की हुई है और हमारी स्रक्षा सेनाई जो है इसके लिए काफी मुस्टैद है और वो इस बात के लिए तत्पर है कोई भी ऐसी कोशिश पाकिस्तान की जिससे की वो सौथ अप्पिर पंजाल में मिलिटेंसी को टर्रिजम को बढ़ावा दे सके उसके उपर रोक लगाएंगे आतंकवादियों के गुसपैट के इस वीडियो से ये साफ हो चुका है कि किस तरह बर्फ की आर में पाकिस्तान आतंकियों की गुसपैट करा रहा है लेकिन पाकिस्तान को करारा जवाब मिल रहा है इस साल सत्तर से ज़ादा आतंकवादी मार गिराए गए जबकि पिछले साल ओपरेशन आल आउट के तहर्ट दो सौ से ज़ादा आतंकी धेर कर दिये गए थे जिससे घाटी में आतंकियों का करीब करीब पूरा नेटवर्क धस्त हो गया था लेकिन सर्दियों में पाकस्तान फिर से घुसपैट कराकर आतंकी नेटवर्क को मस्बूत कराने में चुटा है और रह रह कर बौकलाते हुए सुरक्षा बलों पर भी हमले कर रहा है लेकिन पाकस्तान भूल रहा है उसकी हर साज़िश को नाकाम कर दिया जाएगा क्योंकि भारतिय जाबास हमेशा मुस्तैद है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया आतंकियों के घुसपैट की तस्वीरे आपने देखिए आतंकियों के आका मसूद अजहर का कबूल नामा जब जमू के सुझवान आमी कैमप पर आतंकी हमले में पाकिस्तानी आतंकी संगठान जैशे मुहमद का नाम सामने आया तो पाकिस्तान ने इसे बेबुनियाद इल्जाम बता दिया लेकिन अब जैशे मुहम्मद के मुख्या मसूद अज़र ने खुद ये कह दिया है कि हाँ आर्मी कैम्प पर हमले मैंने करवाया था कि सिर्फ तीन नौजवान मुजाहिदीने किराम ने जम्मू के संजवान मिल्टरी कैम्प को उखाड कर रख दिया ये कश्मीर के गुनहगार का कभूल नामा है ये आतंकी अजहर मसूद की आवाज है जब भारत सरकार ने दुनिया को बताया कि सुझवान कैम्प पर पाकिस्तानी आतंकी संगठर जैशे मुहम्मद के आतंकियों ने हमला किया था तो हमेशा की तरह पाकिस्तान ने एक बार फिर सफेद जूट बोल दिया कहने लगा इस हमले में उसका कोई हाथ नहीं है लेकिन पाकिस्तान की गोद में पलने वाला आतंक का अजगर मसूद अजहर खुद कितनी शान से एक बाले जुर्म कर रहा है कि सिर्फ तीन नौजवान मुजाहिदीन किराम ने जम्मू के संजवान मिल्टरी केम्प को उखाड कर रख दिया हजारों फोजी खुसी दस्ते हेलिकॉप्टर और टेंक उनके सामने तीन दिनों तक बेबस बने रहे पूरा इंडिया सर तापालरस कर रह गया थोड़े से अफराद के साथ बड़ी बड़ी फोजों को शिकस्त देना यह हदरत स्यदना खालिद इबन वलीद रदिया लाह उनू की जिहादी निस्बत का एक रंग है बेशक वह सफ लग थे अल्ह ताब की तलवार जो अल्ह ताला ने मुश्रिकीन और मुझाफिकीन के लिए सूंती यह तलवार क्यामत तक चमकती रहेगी इस तलवार का फैस क्यामत तक जारी रहेगा इन्शाल्ह देख लो पाकिस्तान, सुन लो अपने अजगर की आवाज तुम कहते हो कि तुम्हारी जमीन पर आतंक की फसल नहीं उकती लेकिन तुम्हारा पाल तुम मसूद अजहर बता रहा है कि तुम्हारी सर्जमी पर ही आतंक की वो फैक्टरी है जहां गुम्रह नौजवानों के दिल में जेहाद के नाम पर नफरत का जहर भरा जाता है और फिर तुम्हारी ही मदद से ये आतंकी हिंदुस्तान में दाखिल होते हैं आतंक फैलाने के लिए हर आतंकी हमले के बाद पाकिस्तान सबूट मांगता है अब पाकिस्तान ये बताएं कि उसे कौन सा सबूत चाहिए उसका पालतू आतंकी चीख चीख कर कह रहा है कि जम्मो के सुझवान आर्मी कैम पर हमला उसने करवाया आतंकी संगठन चैशे मुख्बत के मुख्या मसूद अजहर का ये आडियो सुझवान आर्मी कैम पर हुए हमले के बाद आया है अपनी इस तकरीर में मसूद अजहर अपने फिराईन आतंक्यों का गुणगान कर रहा है जहर अगल कर आतंक की आग को जेहाद का जरिया बताने की कोशिश कर रहा है अंदाजा लगाएं के दुश्मन की इतनी ताकत के बावजूद तीन मुझाहिदीन का एक फोजी केम्प में दाखिल हो जाना फिर पचास गंटे जजाएच जंग करना दुश्मन के हवास पर मुझाहिदीन के साथ उतर कर लड़ते हैं और उन मुझाहिदीन के हातों बड़ी बड़ी करामाद जाहिर होती है खुद कश्मीरी कियादत कह रही थी के मुझाहिदीन की तादात तीन है जबके हमले के दूसरे दिन इंडिया का दावा था कि तीन मुझाहिदीन शहीद हो चुके हैं कैब में से धमाकों और फाइरिंग की आवाज आ रही थी और मीडिया के तोस्त सारी दुनिया उन करामाद को देख और सुन रही थी जब तीनों शहीद हो चुके थे तो आखिर कौन लड़ रहा था किसके खौफ से टैंक अंदर ले जा रहे थे और किन की देशत से अपनी अमारतों को खुद उजाड़ा जा रहा था इंडिया सिरफ इसी हमले की हकीकत पर गोर करे तो वो अच्छी तरह समझ सकता है कि शिकर्स्त उसका मुकदर बन चुकी है उज़ा जैसे बुद को पाश पाश करने वाले हमारे इमाम हजरत सेदना खालिज बने वलीद रदी अल्लाह वानू की निस्बत इस जमाने की फिदाईयों में उतर चुकी है इंडिया जानता है कि जम्मू कश्मीर पर इसका कब्जा नाजाइज और गासिबाना है वो इन इलाकों को आज़ाद कर दे वरना सहिफ ललाही निस्बत उसके सारे गुरूर तोड़ देगी इंशाल्ला भारत सरकार ने हमले के तुरंत बाद पूरी दुनिया को ये बता दिया था कि सुन्जुबान आर्मी ग्याम पर हमला मसूद अजहर ने करवाया रक्षा मंत्री में बकाइदा मसूद अजहर का नाम भी लिया लेकिन पाकिस्तान और दिराइव सपोर्ट देरिन लेकिन पाकिस्तान कहने लगा कि भारत की सरकार बेबुनियान इल्जाम लगा रही है अब खुद आतंकी मसूद अजहर का ये कबूल नामा ये आउडियो पाकिस्तान के गाल पर करारा तमाचा है साथ ही मसूद अजहर जैसे आतंक के आकाओं को अब ये समझ लेना होगा कि कश्मीर की फिजा बदल चुकी है अब जेहाद के नाम पर सहल पैलाने का खेल घाटी में नहीं चलने वाला अब कश्मीर के घर घर से अफसल और बुरहान नहीं बलकि अश्रफ मीर जैसे देश भक्त सिपाही निकल रहे हैं जो आतंकियों को धूल चटाने के लिए सीना ताने खड़े हैं सुझवान आर्मी कैम पर हुए आतंकी हमले में शहीद जेसियों अश्रफ मीर के जनाजे में उम्रा जन सैलाब ये बताने के लिए काफी है कि कश्मीर की आवाम अब आतंक के खिलाफ एक जुट है सुलो मसूद अजहर जिल लोगों का रहनुमा बनने का तुम नाटक करते हो वही लोग शहीद के जनाजे में पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया एक तरफ आतंकी घुसपैट कर सेना और आम लोगों पर हमले की साजिश रच रहे हैं वहीं हमारे कश्मीर के रहने वाले ही आतंकियों के सबसे बड़े मददगार साबित हो रहे हैं इन तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाने मुश्किल नहीं होगा कि पत्थरबाज और आतंकवादी एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं एक तरफ बर्फ गिर रही थी गलियों में सुरक्षा बलों की गश्ट चल रही थी किसी को उस तरफ जाने की इजाज़त नहीं थी जिधर एक मकान को सेना ने खेर रखा था मकान के अंदर आतंकी थे लगातार गोलियां बरसा रहे थे सेना मोहतोर जबाद दे रही थी बताया जा रहा है कि एक मिल्टेट लोकल जो है वो फसा हुआ है वहां पे वक्फी वक्फी से फाइरिंग जारी है तब ही अचानक सैक्रों पत्थरवाजों का हुजूम न जाने कहां से आया और सुरक्षा बलों की खेरा बंदी पर ताबर तोड़ पत्थर बरसाने लगए ये कश्मीर घाटी के पत्थरवाज खगदारों की ऐसी हरकत थी जो न सिर्फ एक तहशत गर्द की हिफाज़त कर रहा था बलकि सेना और सुरक्षा बलों की चैलेंज देने की हिमाकत भी कर रहा था ये ताज़ा बारता कश्मीर के बारा मुला के पलहालान की है देखिए इसका नतीज़ा क्या निकला इंकाउंटर के वक्त पत्थरवाजी से सुरक्षा घेरा चूट गया सुरक्षा बलों ने अपने कदम वापस खीच दी आतंकी के सफाए का इंकाउंटर नाकाम हो गया और पत्थरवाज अपने साथ आतंकी को चुड़ा कर ले गया ऐसे घद्दारों के साथ क्या सलूप हो सेना अपना काम कर रही थी हंडोस्तान के दुश्मनों को अंजाम तक पहुचाने की कोशिश कर रही थी लेकिन पत्थरवाजों ने सेना को आउपरीशन से रोख थी पत्थरवाजों की आड़ में आतंकी फरार होगे सेना के फंदे में फसे देश के दुश्मन आजाद होगे अब यही आतंता सुरक्षा बलों और सेना पर दोलियां बरसाएंगे जहां बाज जवानों पर हमले करेंगे उनकी इस गुस्ताखी के बावजूद मानवा धिकार के रहनुमा ताली बजाएंगे और पत्थरवाजों को पत्थर के बदले पैलिट और बुलिट देने पर लंबी लंबी तक्रीरे करेंगे ज़रा आंकडों पर खॉल कीजिए 2015 में पत्थरवाजी में 730, 2016 में 2808 और 2017 में 1261 घटनाएंगे पिछले तीन बरसों में 17 पत्थरवाजों की मौत हो चुकी है जबकि सुरक्षा बलों के दो जवान शहीद हो चुके हैं इन आंकडों से सवाल उठता है कि दहशत गर्दों के साथ ही पत्थरवाजों के चिराफ एक्शन क्यों न लिया जाए क्यों न उन्हें मेजर गोगुई की तरह चीप की बौनट पर बांद कर तुरक्षा कबच बनाया जाए क्यों न उनके पत्थरों का जवाब पैलuyट से दिया जाए क्यों आत्म रक्षा में चलाई गई गोलियां और पत्थरवाज की मौत पर मेजर आदित्य कुमार के खिलाफ एफायार के आज की तारीख में ऐसे जलते हुए जज़बा हर देश पक्त के उन्हें ऐसे रहनुमाओं की वकालत नहीं चाहिए जो पत्थर बरसाने वालों पर दूल बरसाने की पैर भी करते हैं ऐसे लोगों को आँख खोल कर बारा मुला एंकाउंटर की इन तस्वीरों को देखना चाहिए उन्हें ये देखना चाहिए कि जन पत्थरबाजों की वो वकालत करते हैं दरसल वो कितने देश द्रोही है बारा मुला की ये तस्वीर मुठ्थी मे आये दहशत कर पत्थरबाजों की गुस्ताखे की नहीं बलकि ये तस्वीर बताती है कि कश्मीर घाटी में पत्थरवाजों का एक गैंग है जो गंदूग से नहीं पत्थर से आतंग परसाता है अमेरिका के बीच पर मान युद्ध तो टल गया लेकिन एक ऐसा युद्ध शुरू हो चुका है जिसकी भनक नौर्थ कोरिया को नहीं है टका टूली, बाट टूली, बाट का युद्ध शुरू है अब तक हम और आप समझ रहे थे कि अमेरिका नॉर्थ कोरिया पर हवाई हमले कर सकता है लेकिन अब तो खेल बदल चुका है नॉर्थ कोरिया के ताना शाह किम जोंग के अमेरिकाम ने नई रड़नी थी तैयार किये अमेरिके सूत्रों के मताबक जो जानकारी मिली है दरसल उसके मताबक अमेरिका नॉर्थ कोरिया के खलाफ फिजिकल अटाक नहीं बलकि डिजिटल अटाक करेगा या यू कहें तो कर रहा है नौर्थ कोरिया पर हवाई हमले की धंकी तो सिर्फ अमेरिका ने उसे डराने के लिए दी सच तो ये है कि ट्रम्प सरकार ने नौर्थ कोरिया के खलाफ साइबर से ना तयार कर लिए केम जोंगे परमाणों ठिकानों पर अमेरिकी जासूसों की नजर है अमेरिका ने ऐसे जासूस तयार किये हैं जो केम जोंगो ख़बाख कर सकते हैं टॉनल्ड ट्रम्प के अमेरिकी राश्पती बनने के बाद से शायद ही ऐसा कोई दिन रहा होगा जब नौर्थ कोरिया और अमेरिका के बीच युद्ध की भविश्यवारी ना की गई हो आप मेंसे जादतल लोग मानते होंगे कि दोनों देशों के पीच परमाणू युद्ध का खत्रा टल चुका है लेकिन आप इतना जान लीजे कि सिर्फ परमाणू युद्ध का खत्रा टला है दूसरा युद्ध शुरू हो चुका है इस युद्ध का नाम है साइबर युद्ध, इस युद्ध को लड़ रही है साइबर सेना सूत्रों के मुताबिक अमेरिका नॉर्थ कोरिया पर साइबर अटैक शुरू कर चुका है अमेरिकी जासूस किम जॉंग के परमाणू जखीरे तक दाखिल होने की कोशिश में है पिछले 6 महने से अमेरिका की साइबर सेना किम जॉंग के हर वार को बेकार करने के लिए काम कर रही है अमेरिकी सूत्रों के मुताबिक नॉर्थ कोरिया पर फिजिकल नहीं डिजिटल अटैक होगा नॉर्थ कोरिया के खिलाफ अमेरिका की साइबर सेना में सैकडों हैकर्स और कोरियाई भाषा के जानकार है अमेरिका ने पिछले कुछ वक्त में बिलियन डॉलर से कोरियाई प्रायद वीप में तक्नीकी इंफ्रस्ट्रक्चर मजबूत किया है जब आप कोई जासूसी उपन्यास या सिनिमा देखते हैं तो कम से कम एक बार तो ये खैल जरूर आता होगा कि ऐसी जासूसी मैं भी कर सकता हूँ या कर सकते हूँ जेम्स बॉंड जब किसी को चेस करता है तो आप सोचते हूँगे कि मैं इससे जदा तेज दोड़ सकता हूँ जेम्स बॉंड जैसी कार मेरे पास होती तो क्या बात होती सवाल उठता होगा क्या कि जेम्स बॉंड को सब कुछ कैसे पता चल जाता है आपके इन सवलाद के जवाब हाजर है अमेरिका के मानहिटन में एक ऐसी ववस्था की गई है जहां कुछ टेस्ट करके आप ये पता कर सकते हैं कि आप मिशन इंपॉसिबल के इतन हंट की तरह या फिर जेम्स बॉन्ड जैसे जासूस हैं जासूस बने टॉम क्रूस का एक्शन वाला करदार पलपल रहस से और रोमांच से भरपूर इस फिल्म का आप वेसबरी से इंतजार कर रहे होंगे जेम्स बॉन्ड की आपने पूरी सीरीज देखी होगी इन फिल्मों में जासूस के करदार में आपको इथन हंट और जेम्स बॉन्ड काफी पसंद भी आए होंगे इनकी रफ़तार सूजबूच आपको इनका कायल बना देती है ये वो जासूस हैं जो बड़े से बड़े मिशन को गहरे से गहरे रास को अपनी सूजबूच से सुल्जा लेते हैं इथन हंट जैसी रफ़तार और जेम्स बॉन्ड जैसी सूजबूच आपके अंदर है क्या जानना चाहते हैं तो चलिए नियॉयॉक स्पाई स्केप मैनहटन यहां आप इस बात का टेस्ट कर सकते हैं कि इथन हंट, जेम्स मॉन्ड या फिर दुनिया भर के जासूसों से आपका कितना मेल है यहां आप भूत और वर्तमान के फेमस जासूसों और उनके संसनिखेज जासूसी किस्तों को डिकोट कर सकते हैं आपके अंदर के जासूस को बाहर लाने के लिए कुछ मशीनों का इस्तमाल किया जा रहा है और ये भी जान लीजिए कि ये कोई आम मशीन नहीं है ये आपके सामने है World War II के समय इस्तमाल की गई Code Breaking Real Enigma Machine आप इस मशीन के जरीए अपना टेस्स ले सकते हैं कि आप में जोखिम लेने की कितनी क्षमता है आप में कितनी शक्तिया है यहां लिया गया टेस्ट आपको बता देगा कि आप किस बड़े जासूस जैसे हैं आपके अंदर किस इस्तर का जासूस है ये जानने के लिए स्पाइस्केप में कई तरह के टेस्ट लेने की ववस्था की गई है जिनमें एंक्रिप्शन, डिसप्शन, हैकिंग, साइबर वारफेर, इंटेलिजन्स, सर्विलांस और कुछ विशेश विकल्प उपलग्ध है सोशल अप्स एरिया जहां आप लेजर बीम के बीच से गुजर कर अपने लक्ष को मारने की कूशश करते हैं सारे टेस्स के बाद आप भी कह सकते हैं I'm Bond, James Bond